Bharat और pakistan के बीच रिश्तों की तल्खियां हर एक मंच पर देखने को मिल जाती है। भारत सरकार के किसी फैसले पर pakistan टकटकी लगाए बैठा रहता है और फिर उस फैसले के खिलाफ जहर उगलता है, जिसका उदाहरण अभी सी ए ए के रूप में भी देखा। जैसे ही भारत में सी ए ए लागू हुआ वैसे ही pakistan ने उस पर अपनी प्रतिक्रिया दे दी। अब pakistan U N में भी भारत के खिलाफ जहर उगलने की कोशिश कर रहा था, लेकिन भारत ने pakistan को ऐसा लताड़ा कि उसकी बोलती बंद हो गई। U N में pakistan इस्लामोफोबिया को लेकर एक प्रस्ताव लाया। pakistan को लगा कि दुनिया के कई देश उसका इसमें साथ देंगे, लेकिन नहीं, साथ ही नहीं दिया, बल्कि कई देशों ने दूरी तक बना ली। लेकिन pakistan ने जैसे ही राम मंदिर का जिक्र किया वैसे ही भारत भन्ना उठा और pakistan को जमकर लताड़ लगा दी और pakistan की पूरी दुनिया के सामने बोलती बंद हो गई। आपको बता दें कि भारत ने इस्लामोफोबिया को लेकर संयुक्त राष्ट्र महासभा में pakistan की ओर से पेश और चीन द्वारा सह प्रायोजित मसौदा प्रस्ताव से दूरी बनाते हुए कहा, केवल एक धर्म के बजाय हिंदू, बौद्ध, सिख और हिंसा व भेदभाव का सामना करने वाले अन्य धर्मों के खिलाफ धार्मिक भय की व्यापकता को भी स्वीकार किया जाना चाहिए। भारत की इस बात का दुनिया के कई शक्तिशाली देशों ने समर्थन किया, मसलन ब्रिटेन, फ्रांस, जर्मनी, ब्राजील और इटली के साथ यूक्रेन। इसके बाद पाकिस्तानी दूत मुनीर अकरम ने U N में राम मंदिर और सी ए ए का जिक्र किया तो भारत ने pakistan में अल्पसंख्यकों पर हो रहे जुर्म को याद दिलाया। संयुक्त राष्ट्र महासभा में भारत की स्थायी प्रतिनिधि रुचिरा काम्बोज ने इसमें कहा, इस्लामोफोबिया का मुद्दा निसंदेह महत्वपूर्ण है, लेकिन हमें यह स्वीकार करना चाहिए कि अन्य धर्म भी भेदभाव और हिंसा का सामना कर रहे हैं। अन्य धर्मों के सामने आने वाली समान चुनौतियों की उपेक्षा करके केवल इस्लामोफोबिया से निपटने के लिए संसाधनों का आवंटन अनजाने में बहिष्कार और असमानता की भावना को कायम रख सकता है। रुचिरा ने इसमें आगे कहा, ये स्वीकार करना जरूरी है कि दुनिया भर में एक दशमलव दो अरब से अधिक अनुयायियों वाला हिंदू धर्म, तिरपन लगभग साढ़े तिरपन करोड़ से अधिक अनुयायियों वाला बौद्ध धर्म और तीन करोड़ से अधिक अनुयायियों वाला सिख धर्म सभी धार्मिक पूर्वाग्रह की चुनौती का सामना कर रहे हैं। अब समय आ गया है कि हम एक धर्म के बजाय सभी धर्मों के प्रति धार्मिक पूर्वाग्रह की व्यापकता को स्वीकार करें। pakistan के राम मंदिर और सी ए ए पर सवाल उठाए जाने पर भारत ने कहा कि भारत के आंतरिक मामलों पर pakistan को दखल नहीं देना चाहिए और पाकिस्तानी प्रतिनिधिमंडल के सीमित और गुमराह दृष्टिकोण से रूबरू होना वास्तव में दुर्भाग्यपूर्ण है। यानी कि कुल मिलाकर भारत ने U N में pakistan को ऐसी लताड़ लगाई कि pakistan चुप हो गया, pakistan के पास कोई जवाब नहीं बचा और pakistan दुनिया के सामने, दुनिया के वो उन शक्तिशाली देशों के सामने चुप रहने को मजबूर हो गया। फिलहाल भारत की स्थायी प्रतिनिधि रुचिरा काम्बोज ने जिस तरीके से pakistan को लताड़ लगाई उस पर क्या कुछ कहना है आपका, हमें कमेंट करके जरूर बताएं।
VK news, राष्ट्र के नाम।